नमस्कार दोस्तों, गांव वाला 108 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों 40 किलोमीटर का लंबा सफ़र तय करते हुए हम लोग पहुंच चुके हैं रोसड़ा और आज के इस वीडियो में हम आपको रोसड़ा पार्क घुमाने वाले हैं। रोसड़ा में यह एक लौता पार्क है और इस पार्क के ठीक सामने रोसड़ा स्टेडियम भी है, जो कि अगले ब्लॉग में आप देख पाएंगे। हालांकि इस पार्क का जो मुख्य नाम है वह है स्वर्गीय रामलखन सिंह उद्यान। पार्क के फ्रंट ऑफ एक सूचना बोर्ड लगा हुआ है, जहां पे आवश्यक सूचनाएं जो है दी गई हैं, वो हम आपको पार्क में घूमते टहलते आपको दे देंगे, ताकि जब भी आप पहली बार पार्क में आए तो आपको पहले से पता हो कि किन किन नियमों का पालन करना है, नहीं तो आप जेल भी जा सकते हैं, आपका पॉकेट भी खाली हो सकता है। तो चलिए बिना देरी करते हुए पार्क के अंदर चलते हैं और गार्डन के यानी पार्क के बाहरी परिसर में आप देख पा रहे हैं फूड फास्ट फूड का स्टॉल भी है और बाइक भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं, हालांकि अपनी जिम्मेदारी पर। हालांकि वहाँ पर कैमरा जो है मुख्य द्वार के परिसर के जगह पर लगा हुआ है, तो उतना टेंशन नहीं है। अब चलिए पार्क के अंदर चलते हैं। और भैया एक बात बताएं, रोसड़ा में सबसे खूबसूरत पार्क में से ये एक है और दस रुपये एंट्री चार्ज लगता है। इसके भी कई नियम हैं जो कि हम आपको बताएंगे। फ्री में भी आ सकते हैं यहाँ पर खेलने के लिए, हो सकता है बैडमिंटन के लिए यह जगह बनाई गई हो और काफ़ी खूबसूरत जगह है। यहाँ पे देखिए कूड़ेदान के लिए जो गिलहरी है उसका जो है पुतला बनाया गया है और उसके पीठ पीछे या फिर फ्रंट ऑफ कचरा कचरा डालने के लिए बनाया गया है, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और चारों तरफ आप देखेंगे कि रंग बिरंगे पुष्प के पेड़ पौधे लगे हुए हैं। झूलने के लिए बच्चों के लिए पर्याप्त झूला है, स्लाइड है, सीढ़ी है, बैठने के लिए मंडप है। और इस तरफ आप देख पा रहे हैं जो घरनुमा बना हुआ है ये कर्मचारियों के लिए है, जो कर्मचारी यहाँ पे काम करते हैं उनके लिए निवास के तौर पर बनाया गया है। और भी चीज़ें हैं जो मैं जो हम आपको दिखाने वाले हैं। फ्रंट आप देखिएगा कि चकाचक जो है मनोरंजन जैसा आपको महसूस होगा और इसका एक अलग हिस्सा है जहाँ पे आपको शांति जैसा महल सॉरी माहौल जैसा लगेगा। यहाँ पे आप देखिए बैठने के लिए जो है ऐसा बनाया गया है जैसा लगता है कि कोई लकड़ी का आधा टुकड़ा यहाँ पे रखा गया है। सोलर प्लेट है बिजली विभाग के लिए और पटाने के लिए यहाँ पे देखिए नल है। ठीक सामने पथवे है जिसके जरिए आप वॉक कर सकते हैं। एक दो नियम है जो कि हम आपको बताते हुए आगे बढ़ने का काम करेंगे। सबसे पहले पेड़ पौधों को नुकसान नहीं पहुंचावे। कहने का मतलब है यहाँ पे जितने भी पेड़ पौधे हैं उसका नुकसान मत पहुंचाइए आप। यहाँ पे देखिए बच्चों के लिए सीढ़ी है, सामने झूला है, स्लाइड है। दूसरा नियम है कि फूल ना तोड़ें, ना ही छुएं, सिर्फ उसका आनंद लें। देखिए सामने एक मंडप बना हुआ है, उस मंडप में आपको लिए चलते हैं। हालांकि ये मंडप जो है गर्मी के मौसम में ज़्यादा कामयाब होता है। ये स्लाइड है जहाँ पे बच्चे जो हैं जब बैठते हैं तो फिसलने का मज़ा लेते हैं। अगर कभी गलती से बड़े बैठ गए बैठ गए तो उनका डांर लचक जाएगा भैया, समझ के। यहाँ पे प्रेमी युगल ज़्यादा आते होंगे नौ बजे के बाद। सामने आप देख पा रहे हैं ये मंडप है और पथवे है। जहाँ तहाँ ना थूकें, पीक दान का उपयोग करें। मतलब अगर आपके मुंह में कचरा भरा हुआ है तो आप जो है कहीं पे भी मत फेंकिएगा, स्पेशल उसका पीक दान होता है वहाँ पे ही डालिएगा। पार्क में शांति बनाए रखिएगा, हल्ला चिल्ला मत कीजिएगा, क्योंकि पार्क में लोग आते किस लिए हैं? शांत माहौल के लिए। देखिए ये पार्क उन लोगों के लिए है जो शांति माहौल चाहते हैं, खेलने के लिए प्रयुक्त जगह चाहते हैं, प्रकृति का आनंद लेना चाहते हैं। और ऐसा पार्क तो रोसड़ा में है भी नहीं। ये सबसे खूबसूरत पार्क में से एक है। हालांकि एंट्री चार्ज दस रुपया इसलिए लिया जाता है ताकि उस पैसे का इस्तेमाल करके साफ सफाई का काम किया जा सके। यहाँ पे देखिए पेंगुइन का जो है कचरा बॉक्स बनाया गया है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसके ठीक सामने एक छोटा सा तालाब है, हालांकि उसके में उसमें पानी की कमी है, फिर भी उसमें जिस तरह का इन्होंने आइडिया लगाया गया लगाया गया होगा, इन्होंने लगाया होगा, हम उनसे परे हैं, लेकिन कुछ सोच करके ही इस तरह का जो है उन्होंने तालाब बनवाया होगा। धूम्रपान का धूम्रपान का प्रयोग पार्क परिसर में वर्जित है। कहने का मतलब है कि दारू, नशा, तसा वगैरह जो है वह पूरी तरह से वर्जित है। फूल तोड़ने तथा धूम्रपान करते पकड़े जाने पर पाँच सौ रुपये का आर्थिक दंड के भागी होंगे। भैया फूल तोड़िएगा, ये रहा अपना तालाब छोटा सा, अगर आपको पकड़ लिया जाएगा तो पाँच सौ रुपया जुर्माना देना पड़ेगा, तो सावधानी बरतिएगा। सबसे बड़ी बात, आप सीसीटीवी कैमरे के निगरानी में है, यानी कि यहाँ पे जगह जगह पर कैमरा लगा हुआ है, तो आप बच नहीं पाइएगा। पार्क परिसर में सुबह नौ बजे के बाद प्रवेश करने पर साफ सफाई हेतु दस रुपया शुल्क लगेगा, यानी कि दस रुपया जो एंट्री फी है वो इसलिए है कि आप नौ बजे के बाद आते हैं। अगर नौ बजे से पहले सुबह में आते हैं तो स्थानीय लोग जो नौ बजे के पहले आते होंगे उनके लिए फ्री होगा, तो उसमें आप भी शामिल हो जाते होंगे या हो जाइएगा। पार्क परिसर में मारपीट तथा तोड़फोड़ करने या छेड़छाड़ करते हुए पकड़े जाने पर दंड के भागी होंगे तथा आवश्यक कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यानी इस पार्क में आइएगा तो लड़ाई झगड़ा मत कीजिएगा, तोड़फोड़ मत कीजिएगा, नहीं तो जेल जाना पड़ेगा। कचरा न फैलाएं तथा कचरा को कूड़ादान में ही डालें, यानी कि जो डस्टबिन होता है उसमें ही। तो ये देखिए मिक्की माउस वाला जो है आ, कचरा बॉक्स बनाया गया है जो कि काफ़ी खूबसूरत अट्रैक्टिव लग रहा है। लोग चाह कर के भी दूर नहीं फेंक पाएंगे और उसमें ही जा कर के डालेंगे। ये जो एरिया आप देख पा रहे हैं, पिछला पहला वाला एरिया तो आपने देखा कि वो काफ़ी खुशनुमा मनोरंजन भरा एरिया था, ये शांत वाला एरिया है। आने जाने के लिए मुख्य द्वार का उपयोग करें, चार दीवारी न फांदे, पकड़े जाने पर दंड के भागी होंगे। यानी कि अगर आप अंदर आते हैं तो जिस मुख्य द्वार से अंदर आइएगा उसी मुख्य द्वार से आप बाहर भी जाइएगा, नहीं तो इधर उधर दीवार फांद कर जाइएगा, पकड़ लेंगे तो कूट देंगे और ऊपर से दंड भी दिया जाएगा। संदिग्ध व्यक्ति या लावारिस वस्तु होने की सूचना कर्मचारी को दे। यानी कि अगर आप इस पार्क में टहल रहे हैं, अगर आपको संदिग्ध व्यक्ति या वस्तु दिख जाता है तो उसकी सूचना जो है स्थानीय कर्मचारी गार्ड को दीजिए या फिर कॉल कर दीजिए। पाँच बच्चे के जो पाँच वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनके लिए पार्क में प्रवेश निःशुल्क है, यानी कि फ्री है। ये जो आप पथवे देख पा रहे हैं, इस पथवे पर आप वॉक कर सकते हैं। अगर आप रोसड़ा आते हैं, अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो यहाँ पे आप आके समय बिता सकते हैं। और हाँ, अगर आप छात्र हैं, पहली बार आ रहे हैं तो हमारे वजह से इस पार्क में आप जा पाएंगे, क्योंकि कोई भी बच्चा अगर पहली बार पार्क आएगा यानी कि रोसड़ा आएगा तो अचानक से सब कुछ उसे मालूम नहीं पड़ पाएगा। तो वीडियो देख करके वो चीज़ों को समझ सकता है और रूल को जान सकता है। नहीं तो कई बार क्या होता है, पहली बार आते हैं, रूल पढ़ते नहीं हैं और गड़बड़ी कर देते हैं और उसके बाद जो है उसे दंड भुगतना होता है, जबकि उसमें उसकी मिस्टेक्स होती हैं, जानबूझकर उसने गलती की नहीं होती है। अगर आप सुबह में आते हैं तो फ्री में आप आ सकते हैं, अगर आप नौ बजे के बाद आइएगा तो पैसे देने पड़ेंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको हमारा व्लॉग पसंद आ रहा है तो अभी इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाकर उसे ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हुए जाइएगा, क्योंकि पूरा रोसड़ा हम आपको बाय the way एक एक वीडियो करके घुमाने वाले हैं। नमस्कार जी, नमस्कार नमस्कार। सामने आप देखिएगा, वीडियो खत्म होने जा रही है। एक बैठने के लिए उचित जगह बनाया गया है ताकि आप वॉक यानी टहलते टहलते थक जाएं तो उस जगह पे जाके है जाके जो है आप आराम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बैठने के लिए उचित जगह है। यहाँ पे एक व्यक्ति बैठे हैं जिन्होंने हमसे पूछा कि आप क्या कर रहे हैं और हमने उनके साथ जानकारी साझा की, उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया। इनका बहुत बहुत धन्यवाद। हो सकता है कि आप भी हमारा वीडियो देख रहे होंगे और याद कर रहे होंगे, है कि नहीं होगा तो ऐसा ही कुछ। धन्यवाद, आभार।